Guys, welcome back to my channel. So guys, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ सिक्स ऐसे मैजिकल रूटीन की बात करने वाली हूँ जो कि हम सबको सीरियसली फॉलो करना ही चाहिए। बिकॉज गाइस एक्चुअली क्या होता है, हमारा जो मॉर्निंग रूटीन होता है, रिचुअल होता है, अगर हम उसे ही आ, मतलब ऐसे थके हारे शुरू करेंगे ना तो पूरा की पूरी जो पूरी लाइफ सॉरी पूरी की पूरी जो पूरा का पूरा जो दिन होता है ना वो बिल्कुल थका हारा सा फील होता है। गाइस सबसे फर्स्ट से स्टार्टिंग कर लेते हैं कि जब हमें जब हम मॉर्निंग में सबसे पहले जब उठते हैं तो हमें क्या करना है। एक्चुअली जब हम रात में होते हैं तो हमारी जो बॉडी होती है वो हीलिंग मोड पे होती है और खुद को हील कर रही होती है, वो अच्छे से चार्ज अप कर रही होती है ताकि हम हंड्रेड परसेंट चार्ज रहे रात को और सुबह जैसे ही उठे तो हमारी पूरी की पूरी जो बॉडी है वो चार्ज अप रहे हंड्रेड परसेंट और हम सारे के सारे काम अच्छे से कर पाएँ। लेकिन सुबह उठकर हमें ऐसा क्या करना है कि मतलब रात को हम अच्छे से सो रहे होते हैं, हील हो रहे होते हैं, लेकिन सुबह हम क्या कर रहे होते हैं ना उसका भी इम्पैक्ट हमारी बॉडी हमारे माइंड पर पड़ता है। तो सुबह उठते ही आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने लिए पानी गर्म करना है, कोसा पानी गर्म करना है आपने और उसमें एक चम्मच आपको हनी मिलाना है। गुन कोसा पानी होना चाहिए और उसमें हनी मिलाकर आपको अच्छे से घोल कर पी लेना है विदाउट ब्रश करे। विदाउट ब्रश करें मैं इसलिए बोल रही हूँ जो कि हमारा जो सुबह का जो सलाइवा होता है वो हमारे लिए एक अमृत का काम करता है। आ, हमारे मतलब अंदर जैसे ही वो जाता है तो हमारे जो पाचन तंत्र होता है ना मतलब उस पर वो एक अच्छा इम्पैक्ट डालता है। तो उसको आपको पीना है बिना मतलब ऐसा नहीं है कि आपको ब्रश कर लेना है बाद में पीना नहीं, विदाउट ब्रश करे आपको ये पानी वाला रिचुअल फॉलो करना है। सेकंड रिचुअल में आता है सुबह उठकर हमें अपने फेस के साथ क्या करना है, अब हम वो देखना है। जैसे कि हम अपने बॉडी के अंदर का काम कर लिया, हनी वाला पानी पी लिया, उसके बाद सेकंड रिचुअल में आपको करना है कि अपने फेस को वॉश करना है। येस, अपने फेस को वॉश करना है, वो भी किसी फेस वॉश से नहीं वॉश करना है, आपको D I Y home made remedy से वॉश करना है। वो है बेसन प्लस हल्दी। बेसन हल्दी को मिलाकर अच्छे से एक दो मिनट के लिए सर्कुलर मोशन में उसे घुमाना है और अच्छे से वॉश कर लेना है। ये बहुत ही अच्छा क्लिनजर का काम करता है, प्लस एक्सफोलिएटेशन का भी काम करता है। बेसन में आपको पता है छोटे छोटे से ऐसे न, वो होते हैं जो मतलब ग्राउंड दरदरे से होते हैं, जिससे आपका जो फेस होता है ना वो अच्छे से स्क्रब हो जाता है। और जो दही होता है वो अच्छे से क्लिनजर का काम करता है, क्योंकि जो दही बनता है वो दूध से, दही में भी वैसे गुण पाए जाते हैं जो कि दूध में होते हैं। तो जिस जितना भी आपका डर्ट वगैरह होता है ना, मतलब रात को सोते टाइम जो भी आप मतलब अपने तकिए के इधर उधर पड़ रहे होते हो ना, जो भी होता है वो क्लीन हो जाता है। और दही में एक मॉइस्चराइज़र गुण भी पाए जाते हैं, जैसे कि कोई फेस वॉश होता है ना, आप करने के बाद बिल्कुल आपका जो फेस होता है ना बिल्कुल ड्राई सा हो जाता है। तो अगर आपका फेस ड्राई फेस वालों के लिए ये जो दही वाला है ना वो बहुत ही ज़्यादा मैजिकल होने वाला है, बिकॉज़ अगर दही आप अपने फेस पे लगाते हो ना तो आपका फेस एकदम से बिल्कुल भी ड्राई नहीं होगा। तो भाई थर्ड रिचुअल है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको इसे बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। मतलब आप ये गांठ मान लो, बांध लो, जैसे कि आपका मॉर्निंग में ब्रश करना इंपॉर्टेंट है वैसा ही ये वाला स्टेप इंपॉर्टेंट है। ये स्टेप है एक्सरसाइज।
I know आपके माइंड में ये आ रहा होगा कि ये तो मतलब एक ऑप्शनल है, अगर नहीं भी करेंगे तो भी चलेगा, लेकिन नहीं, हम ऐसा सोच के ना अपनी बॉडी के साथ अन्याय कर रहे होते हैं। एक्चुअली दस मिनट अपनी बॉडी के लिए निकालिए, प्लीज़ निकालिए। स्किपिंग कर लीजिए, आप रस्सी कूद सकते हो आ, या फिर आप ऐसी मतलब एक्सरसाइज वगैरह कर सकते हो जो पाँच दस मिनट में आ, मतलब आपकी हो जाए ओवरऑल करके। देखो रनिंग तो नहीं कर सकते क्योंकि इतनी रनिंग में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग जाता है, लेकिन हाँ स्किपिंग बहुत ही अच्छा ऑप्शन है आपके लिए। आप स्किपिंग कर सकते हो पाँच से दस मिनट, पूरी की पूरी बॉडी का जो ब्लड फ्लो है ना वो ऐसे दौड़ेगा ना सीरियसली, मतलब वो रनिंग कोई भी एक्सरसाइज उसके सामने कम पड़ जाएगी अगर आप ये पाँच दस मिनट स्किपिंग कर लेते हो तो। और ब्लड फ्लो से सीरियसली अगर आप ये करोगे ना तो मतलब आपकी जो बॉडी वो लेजी से लेजी होती है ना, वो आपकी बॉडी एकदम से जाग जाएगी कि मेरे साथ हो क्या गया। और आपका पूरा का पूरा जो दिन है ना वो आप खुद इमेजिन कर लेना आपके साथ कितना बड़ा चेंज हो जाएगा अगर आप इस एक्सरसाइज को अपने डेली रूटीन में शामिल करते हो। सो गाइस थर्ड टिप की बात आती है फोर्थ टिप। और अगर आप थर्ड टिप फॉलो कर रहे हो ना अपने लाइफ में डेली रूटीन में, तो आपका फोर्थ टिप बहुत ही ज़्यादा मैंडेटरी है फॉलो करना। बिकॉज थर्ड टिप के थर्ड टिप एक्सरसाइज आप कर रहे हो तो फोर्थ टिप में आपको ब्रेकफास्ट, अपना लंच और आपका डिनर करना मैंडेटरी है। फ्यूल के बिना आपकी बॉडी कुछ भी नहीं है, विदाउट फ्यूल आपकी बॉडी चलेगी भी नहीं। अगर आप इसको चलाना भी चाहोगे ना तो इसमें वीकनेस आने की चांसेस हो जाएंगे, क्योंकि जो ब्रेकफास्ट एक्चुअली डाइट डाइट हमारी बॉडी का एटी परसेंट रोल कवर करता है और प्लस जो ट्वेंटी परसेंट होता है वो एक्सरसाइज होती है। तो एक्सरसाइज आपने कर ली अपने डेली रूटीन में, पाँच से दस मिनट स्किपिंग करने के बाद आपको चाहिए अच्छा सा ब्रेकफास्ट और वो भी चाहिए हैवी। स्किपिंग करने के बाद आपका जो भी शावर वगैरह होता है उसको लेने के बाद अगर आपको ब्रेकफास्ट करना है तो ब्रेकफास्ट आपको ऐसा लेना है जो ज़्यादा मतलब मसालेदार नहीं होना चाहिए, विदाउट मसालेदार होना चाहिए और आपकी बॉडी के लिए हेल्दी होना चाहिए। जैसे कि आप ले सकते हो, ओट्स ले सकते हो, चीला ले सकते हो, बेसन का चीला ले सकते हो, लेकिन उसमें ना मतलब जो चीला होता है ना उसमें कोई ज़्यादा मतलब मसाले वगैरह मत मिलाना, ज़्यादा स्पाइसी करने के चक्कर में, तो ऐसा मत करना। आप ओट्स ले सकते हो, आप एग्स ले सकते हो, ऑमलेट ले सकते हो, मतलब ऑमलेट एग मतलब सेम ही है, सैंडविच ले सकते हो और उसके बाद मतलब आप एक गिलास जूस भी ले सकते हो। ये मतलब आपके लिए ना आपके ब्रेकफास्ट में होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो गाइस अगर आप जब भी बाहर जाते हो ना तो मेकअप की बात आती है, विदाउट हम कुछ भी लगाए तो बाहर जाते नहीं हैं ऐसे। तो मेकअप की बात करें तो मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगी कि डेली के डेली आप फाउंडेशन लगाओ। आप जब भी फेस वॉश करने के बाद, मॉइस्चराइज़र करने के बाद अगर आपको लगाना है तो आप बीबी क्रीम अपनी डेली रूटीन में शामिल कर सकते हो, क्योंकि जो बीबी क्रीम होती है ना उसमें तीनों की तीनों चीज़ें मिक्स होती है। वो तीनों चीज़ें क्या है वो मैं आपको बता देती हूँ। वो होता है एस पी एफ हो जाता है, आपका मॉइस्चराइज़र हो जाता है, प्लस आपका हो जाता है फाउंडेशन। तो इसमें मतलब उतना ज़्यादा हैवी फाउंडेशन नहीं हो पाता और आपके जो पोर्स को वो क्लॉग भी नहीं करता है। तो इसलिए जो बीबी क्रीम है ना वो आप डेली भी यूज़ करोगे ना तो आपके फेस पर उतना ज़्यादा इफेक्ट मतलब हार्मफुल नहीं करेगा। तो गाइज लास्ट और नॉट द लीस्ट, बट आपको हाइड्रेशन का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। जैसे आप जूस वगैरह तो पी रहे हो, लेकिन जूस के साथ आप पानी की क्वांटिटी मत कम कर देना। आप ये मत सोचना कि जूस के साथ जूस को मैं पानी के रिप्लेस कर सकता हूँ, तो ऐसी गलती आप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। पानी आपको दिन में कम से कम कितना पीना है ये सबको पता है अपनी बॉडी के अकॉर्डिंग। उस पानी से क्या होता है, पानी से आपका हाइड्रेशन बॉडी का लेवल अच्छा होता है। और अगर आप कम पानी पियोगे ना तो अपनी बॉडी में वीकनेस फील करोगे और लेजीनेस फील करोगे और आपको नींद ज़्यादा आएगी। और पानी से क्या होता है, हमारी बॉडी को तरोताज़गी फील होती है और हमारी बॉडी को हाइड्रेशन प्रोवाइड करती है। और पानी से एक फ़ायदा ये होता है कि जो हमारे न्यू सेल्स होते हैं ना, उनको वो अच्छे से रिपेयर करती है, रेजुविनेट बनाती है, हमारी बॉडी की क्लीनिंग करती है। तो गाइज आई होप आपने इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक एंजॉय करा होगा और ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। इफ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है तो प्लीज़ इसको लाइक करके थम्स, थम्स अप कर दीजिएगा। प्लस अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं और इस चैनल के वीडियोस को देखे जा रहे हो तो प्लीज़ ये सब्सक्राइब कर दो और इस चैनल का हिस्सा बन जाओ। प्लस आप इस चैनल के वीडियोस को शेयर कर सकते हो और इस वीडियो को शेयर कर सकते हो, जिससे कि आपके फ्रेंड्स, फैमिली और रिलेटिव्स को अपने डेज को प्रोडक्टिविटी बनाने में थोड़ी सी हेल्प मिल जाए। और सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। खुद का ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। और अगर आपके कोई भी क्वारी, कोई भी क्वेश्चन वगैरह हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के पूछ लीजिएगा। और अगर किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो वो भी आप मुझे सजेशन नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हो। So guys bye bye.
You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me.